यूं मुश्किलों से डर ना तू, प्रयत्नकर प्रयत्नकर तू कद्मों को न रुकने दे, स्वयम को तू न ठकने दे प्रयत्नकर के हारा जो, तो शिकस्त भी एक शस्त्र है इक पक भी ना बढ़ाया जो, तो ये जिन्दगी शिकस्त है अडचनों की धूप में तु कोशिशों की चाव बन यू मुश्किलों से तू नडर प्रयात्न कर, प्रयात्न कर संघर्ष, साहस, करुणा, मानवता और कर्मठता के प्रतीक श्री गोपाल शेटी उत्तर मुंबई का एक जाना पहचाना नाम श्री गोपाल शेटी जिन्हें फेम इंडिया मैगजीन एशिया पोस्ट ने राष्टर में स्रेष्ट, महाराष्टर में सर्वस्रेष्ट सांसत के पुरसकार से सम्मा नित किया है गोपाल शेटी जी के लिए ये सिर्फ एक अवार्ड नहीं है ये उनके लंबे राजनीतिक जीवन का एक प्रतीक चिन्ह है वो जीवन जो उन्होंने कई दशकों पहले समर्पित कर दिया था जनता की सेवा के लिए सिर्फ चौदा वर्ष की किशोर आयू में कांदी वली के बूरसा पाड़ा यानि लोकमान्य तिलक नगर के घरीब और अभावों से भरी जनता की दशा सुधारने के लिए उन्होंने युवक मंडल की स्थापना की और ये जाहिर कर दिया कि सेवा और समर्पन के लिए कोई उम्र निर्धारित नहीं होती कार्य कुशलता प्रतिभा, उर्जा और राष्ट्र के प्रती समर्पन जैसे गुणों के कारण वे भारती जनता पार्टी के नेता श्री राम नाइक की नजरों में आ गए उनकी पार्खी नजरों ने गोपाल शेटी में अपार संभावनाय देखी और उन्होंने गोपाल शेटी को भारती जनता पार्टी के कार्य करता के रूप में शामिल कर लिया सफर यूही चलता रहा फिर वो दिन भी आया जब 1992 में वे वार्ड 149 के नगर सेवक के रूप में चुने गए उसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड कर नहीं देखा नगर सेवक के रूप में तीन कार्यकाल और विधायक के रूप में दो कार्यकालों के दोरान उन्होंने हर लिहाज से बोरिवली क्षेत्र के काया कल्प करने में कोई कसर नहीं छोड़ी हम कैसे भूल सकते हैं भांडूप से चारकोप के बीज बनी भूमिगत पानी की पाइपलाइन को जिसे श्री गोपाल शेट्टी ने मुंबई के प्रथम डेपुटी मेर रहते हुए अपने अभूद पूर्व प्रयासों द्वारा ही बनाया था और जिसके बाद से पूरे उत्तर मुंबई क्षित्र में पानी की समस्या ही खत्म हो गई गोपाल शेट्टी जी ने अपने अथक प्रयातनों से बोरीवली के नागरीकों के लिए कई तरह की सुविधाएं दी हैं जैसे जिम खाने क्रिडास्थल स्वास्थे केंद्र उद्यान और भी बहुत कुछ जिसे देखते हुए भारतिये जनता पार्टी ने 2014 में श्री गोपाल शेट्टी जी के कार्य का दाइरा और भी बढ़ा दिया आज गोपाल शेट्टी जी महाराष्ट्र के सबसे कर्मट एवाम सफल सांसद हैं 2014 में उन्होंने बीजेपी के टिकट पर उत्तर मुंबई से चुनाव लड़ा और पूरे महाराष्ट्र में उन्होंने सरवाधिक मतों के साथ चुनावी जीत दर्ज की खासदार के रूप में प्रगती पत पर चलते हुए उन्होंने माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के सबका साथ सबका विकास के मंत्र को यथार्थ करते हुए सामान्य, पिछणों और गरीबों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए अपने जीवन का एक-एक पल लगा दिया प्रधान मंत्री जी की योजनाओं को जमीनी स्तर पर साकार करके गोपाल शेट्टी जी ने उत्तर मुंबई के हर एक जन मानस तक इसे पहुँचाया है जन सेवा एवं राष्ट्र सेवा के लिए समर्पित अपने इरादों के पक्खे श्री गोपाल शेट्टी एक मात्र ऐसे नेता है जिनका काम स्वयम बोलता है और इसकी सूची बहुत ही लंबी है आईए श्री गोपाल शेट्टी जी के योगदान पर एक नजर डालें मुंबई वासियों के लिए रेलवे दिनचरिया का एक जरूरी भाग है अपने क्शेत्र में रेलवे के उत्थान के लिए गोपाल शेट्टी जी ने कई एतिहासिक कारी किये हैं जो हैं प्लेटफॉर्म्स की हाइड बढ़ाना, डीलक्स टॉयलेट का निर्मान, सभी इंडिकेटरों का आधुनी की करण, सभी प्लास्टिक कवर शीट्स और सीमेंट की जगह गैल्वेनाइज़ शीट्स लगवाना सारे वाटर पाइप्स एवं गटरों की दुरुस्ति के साथ-साथ नई वाटर वेंडिंग मशीन्स लगवाना बीते साड़े चार वर्षों में गोपाल शेट्टी जी ने बोरिवली स्टेशन का संपूर्ण काया पलट कर दिया आज बोरिवली रेल्वे स्टेशन का लोकारपन हो रहा ही है बहुत ही खुशी की बात है बोरिवली के नगर जनों के लिए और इसके लिए में देश के दूर दरश्टा प्रदान मंतरी मोधी जी को धन्याओ देना चाओंगा जिन्होंने सुरेश प्रभू जैसे एक अच्छे रेल मिनिस्टर को देश के लिए देकर बहुत बड़ी उपलब्दी हासिल की उन्होंने पांच एसकेलेटर्स, साथ लिफ्ट्स, ओवरहेड डेक्स, सोलार सिस्टम, न्यू टिकेट विंडो बिल्डिंग, जम्बो फैंस और स्काइ वॉक्स लगवाकर बोरिवली स्टेशन को एक नवीन तम रूप दे दिया साथ ही साथ बोरिवली स्टेशन पर पहली बार द्रिश्टी हीनों के लिए फुटोवर ब्रिज और सब्वेज में ब्रेल लिपी इंडिकेटर लगाए गए हैं इसके अलावा उन्होंने मालाड और कंधिवली में एसके लेटर्स और फुटोवर ब्रिज का निर्मान भी करवाया है और दहिसर में एसके लेटर का काम निर्माना धीन है उजवला योजना उत्तर मुंबिक शेत्र को चूले और स्टोव से मुक्त बनाने के लिए उजवला योजना के अंतरगत उन्होंने गरीब महिलाओं को मुफ्त में गैस चूलों का वितरण किया आज इन घरों की महिलाएं गोपाल शेटी जी की दिल से अभारी हैं जिनके कारण उनके घर में गैस की सुविधा आ गई गोपाल शेटी जी ने जिस सकारात्मक तरीके से इस उजवला योजना को उत्तर मुंबई में लागू किया उससे प्रभावित होकर देश के पेट्रोलिय मंत्री वो प्रधान मंत्री जी ने इस योजना को इन बदलावों के साथ पूरे देश भर में लागू कर दिया इसके अलावा गोपाल शेट्टी जी ने उत्तर मुंबई की अनेकों बिल्डिंगों में और कई घरों में महानगर गैस की पाइपलाइने लगवाई और कई घरों में अभी और पाइपलाइन लगाने का कार्य जारी है कौशल विकास योजना प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना का उद्देश है युवाओं को विभिन्ने कारियों में सक्षम बनाना ताकि वे इसके द्वारा अपने भविश्य का निर्मान कर सकें गोपाल शेटी जी ने उत्तर मुंबई में 16 से भी ज्यादा प्रशिक्षन केंद्रों की शुरुवात की जिसमें 600 से ज्यादा विद्यार्थियों ने प्रशिक्षन पाया है स्टार्ट अप इंडिया इसी तरह से उन्होंने स्टार्टप इंडिया अभियान में उत्तर मुंबई के अनेक युवाओं को स्वयम रोजगार के लिए प्रेरिद किया और आज ये युवा स्वयम रोजगार पैदा करके स्वाभिमान का जीवन जी रहे हैं महिला सशक्तिकरण गोपाल शेट्टी जी ने महिलाओं को आत्म निर्भर बनाने एवं गौरवपूर्ण जीवन जीने के लिए कई प्रशिक्षन केंद्रों की एवं कई उद्ध्योग केंद्रों की स्थापना की है जैसे एको फ्रेंडली गणेश मूर्थी की सजावट तेवहार की वस्तूओं का उत्पादन वव बिक्री केटरिंग व्यवसाय का प्रशिक्षन, मेहंदी कला, ब्यूटी पारलर व्यवसाय, स्वस्त भाजी बिक्री केंद्र, जूट बैग, कपड़ा सिलाई प्रशिक्षन और महिला बचत गट प्रशिक्षन जैसी कई योजनाओं के द्वारा उत्तर मुंबई की महिलाओं को आत्म निर्भर बनाया बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ गोपाल शेटी जी ने बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ जैसी सराहनी योजनाओं का क्रियानवयन करते हुए मनोर से लेकर मलाट तक के आदिवासी क्षेतर की गरीब करन्याओं को साई की लेंवित रित की अनेक स्कूलों में गरीब बच्चों को नेशुलक नोटबुक वितरित की साथ ही उन्होंने गरीब स्कूली बच्चों को हर संभव आर्थिक मदद दी जिससे वे अपने स्वरणिम भविश्य की इबारत लिख सकें आदर्ष ग्राम योजना गोपाल शेटी जी ने आदर्ष ग्राम योजना के तहत महराष्ट्र में पालगर के आदिवासी क्षेत्र के एक अत्यंत पिछडे गाउं गोरेहे गाउं को दत्तक लिया और अल्प समय में ही उसकी काया पलट करके उसे विकास की मुख्य धारा में ला दिया उन्होंने इस गाउं के विकास के लिए सभी मूल भूत भोतिक वसंस्थागत सुविधाएं देने का पूर्ण प्रयत्न किया स्वच्छ भारत अभियान गोपाल शेट्टी जी ने देश के विकास के लिए बनाए गई हर योजना में बढ़ चड़ कर अपना योगदान दिया स्वच्छता अभियान के अंतरगत उन्होंने सक्रिय सहयोग देते हुए उत्तर मुंबई में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया स्टेशनों की नियमित रूप से साफ सफाई और उत्तर मुंबई तालाबों की सफाई एवं उनका सौंदर्य करण जैसे कारियों के साथ उन्होंने भारत विकास परिशद और रोटरी क्लब की मदद से 300 से भी ज्यादा शोचालाय बनवाए गोपाल शेटी जी ने अपने कार्यकाल में पूरे उत्तर मुंबई में खेलों को काफी बढ़ावा दिया है उन्होंने अपने क्षेत्र में खेल के कई मैदानों को बनवाया और ये सुनिश्चित किया कि इन मैदानों का रख-रखाव अच्छी तरह से हो सके और साथ ही खेल से संबंधित सारी सुविधाएं खिलाडियों को मिल सके खेल के साथ साथ सांस्कृतिक क्रिया कलापों में सर्वस्रेष्ट छात्रों को प्रोचसाहन देने के लिए समय समय पर इनका अभिनंदन भी किया जाता है गोपाल शेट्टी जी ने अंतर राष्ट्रिय योग दिवस के अवसर पर अपने कई क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर योग का आयोजन करवाया एवं योग के प्रती जन जागरती भी फ्यलाई समाज सेवा में अग्रणी गोपाल शेट्टी जी ने भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आमबेडकर जी के पूर्ण कृती पुतले का स्थापन कांदी वली के शताब्दी रुगनाले में किया इसके साथ साथ उन्होंने मरीजों के रिष्टेदारों के बैठने के लिए डूम का निर्मान वह मुफ्त भोजन की व्यवस्था भी करवाई है पहले हम लोग यहां आते थे तो कुछ भी नहीं था ना च्छाओ नहीं था यहां धूप में लोग रहते थे इसके अलावा समाज के विभिन वर्गों के लिए गोपाल शेट्टी जी ने अनेकों योजनाओं को फ्रोचसाहित किया कि ने इंडिया में जितने संसद है उत से ज्यादा से ज्यादा और राच्छ से अच्छा काम कर रहे हैं一樣 च्साद में लेकिन पहले कॉंस्यलर मेर मैं महें चोटा मुटा काम करा एगा वानों के लियान केंदर नौनीत वस्पीटल का कोई भी काम लेता है तो गोपल भाई को फोन करेंगे तो तुरन तो काम करवा देते हैं और हर तरह के समाज के लिए भी बहुत अच्छा काम कर लें उनको जैसा संसदे है यह हमारे लिए गरवकी बात है काम गोपल शेटी साब के शुक्र गुजार है उनके वुझे से एक अच्छा मार्केट या तो गया है सुरक्षा बीमाई योजना बुजुर्गों के लिए फ्री मेडिकल चेक अप उत्तर मुंबई के पोईसर जिम खाना और वीर सावर कर उध्यान जैसी अनेकों जगहों पर बुजुर्गों के बैठने के लिए अलग से बैंचेस का निर्मान इसके अलावा बुजुर्गों के लिए समय समय पर कारिक्रमों और सेमिनारों का आयोजन करना गोपाल शेट्टी जी ने हर आयू और हर वर्ग के वेक्तियों का खास ध्यान रखा है और उनका जीवन खुशाल रहे इसके लिए उन्होंने भरसक प्रयतन भी किये हैं गोपाल शेट्टी जी ने लोग सभा में भी विविद क्षेत्रों के मुद्दों पर प्रभावी ढंग से अपनी राय रखी है मैं मंत्री जी को धन्यवा देना चाहता हूँ देश के प्रदान मंत्री नरेदर मोदी जी का अभिननन करना चाहूँगा सरकार आने के बाद में 2015 में एक जस्टिस बियन श्री किष्ण की समीति की स्तापना की और उन्होंने 2017 में इसकी रिपोर्ट दी और आज फिर एक बार एक साल के अंदर सरकार ने सालिव बिल को जो उनके सुजावते उसको एकसेप करते वे बिल के माध्यम से पार्लेमेंट मुनों ने इस बिल को लाया है सब के चहेते गोपाल शेट्टी जी एक अनुशासित जीवन जीते हैं देश के प्रती सची सेवा का भाव ही उन्हें हर एक जन्मानस के करीब लाया है गोपाल शेट्टी जी के करीब जाकर अगर उनके मन को टटोला जाए तो उसमें यही भाव मिलेगा कि मेरा उत्तर मुंबई सुन्दर रहे सुशिक्षित बने, सुसंस्कृत बने, सुद्रढ बने और स्वस्थ रहे गोपाल शेट्टी जी की यही कोशिश है कि इश्वर के दिये इस अन्मोल जीवन में धर्म के मार्क पर चलते हुए वे हर किसी को कुछ देते चलें हर किसी के लिए अच्छा करते चलें ताकि हमारा क्षेत्र, हमारा देश और भी उमंगों से भरा हो, उर्जा वान हो, क्षमता वान हो